स्टूडेंट्स, आज हम केमिकल इक्विलिब्रियम में क्लैसियस क्लेप्रोन इक्वेशन के बारे में अध्ययन करेंगे कि क्लैसियस क्लेप्रोन समीकरण कहते किसे हैं। तो क्लासियस जो क्लेप्रोन इक्वेशन है उसमें एक एक फंडामेंटल इक्वेशन है ये, या फिर अपन यूँ कह सकते हैं एक आधारभूत समीकरण है जो कि एक घटक एवं दो प्रावस्थाओं के निकाय के विस्तृत अध्ययन के लिए उपयोगी होती है। यानी क्लासियस क्लेप्रोन जो इक्वेशन है वह एक कंपोनेंट और दो स्टेट्स के निकाय के अध्ययन के लिए उपयोगी है। तो क्लोसियस एवं क्लेप्रोन दोनों द्वारा स्वतंत्र रूप से ऊष्मागतिकी के द्वितीय नियम के आधार पर प्रतिपादित किया गया। यह समीकरण सामान्यतया क्लासियस क्लेप्रोन समीकरण कहलाता है। तो क्लासियस क्लेप्रोन समीकरण जो है वह एक फंडामेंटल इक्वेशन है जो कि एक कंपोनेंट और दो स्टेट्स के विस्तृत अध्ययन के लिए उपयोगी है। और ये जो समीकरण है ये दोनों ही, ये क्या है कि स्वतंत्र रूप से थर्मोडायनेमिक्स के सेकंड लॉ के आधार पर प्रतिपादित की गई है। तो दोनों अवस्थाएँ जो कि साम्यावस्था में है, या तो क्या हो सकती है सॉलिड एंड लिक्विड, तो सॉलिड के मेल्टिंग पॉइंट पर, और लिक्विड एंड वेपर यानी लिक्विड और वेपर दोनों साम्यावस्था में है तो वह लिक्विड के बॉइलिंग पॉइंट पर या उसके क्वथनांक पर। नेक्स्ट है सॉलिड एंड वेपर, तो सॉलिड के सब्लिमेशन टेम्परेचर पर। और लास्ट है कि दो भिन्न क्रिस्टलीय रूप इन दोनों अपर रूपों के संक्रमण ताप पर, यानी कि दो भिन्न भिन्न एलोट्रॉप्स है या अपर रूप है तो वो क्या होंगे, उनके ट्रांजिशन टेम्परेचर पर एक दूसरे के क्या होते हैं, साम्य में रहते हैं। तो साम्य में क्या होता है कि एक ही पदार्थ की दो प्रावस्थाओं, जैसे अपन ने ले लिया द्रव तथा वाष्प, तो दिए गए ताप तथा दाब पर साम्यावस्था में है। तो ये थर्मोडायनेमिक्स द्वितीय लॉ के आधार पर अपन ज्ञात कर सकते हैं। तो मान लिया अपन ने कि कोई समान घटक की दो प्रावस्थाएँ हैं, जैसे अपन ने प्रावस्था ले ली ए और बी, यानी कि समान घटक की दो प्रावस्थाएँ कौन कौन सी है, ए व बी है, जो कि स्थिर कांस्टेंट टेम्परेचर टी और दाब पी पर एक दूसरे के साथ क्या है, साम्यावस्था में है। यानी अपन ने दो कंपोनेंट लिए ए और बी, तो इसकी कंपोनेंट यानी इस समान कोई घट कंपोनेंट है उसकी दो प्रावस्था है ए और बी, तो जो कि एक दूसरे के साथ क्या है, साम्यावस्था में स्थिर टेम्परेचर और दाब पर क्या होती है, एक दूसरे के इक्विलिब्रियम में है या साम्यावस्था में है। यदि ताप और दाब में कोई चेंज किए बिना एक मोल पदार्थ को प्रावस्था ए से प्रावस्था बी में ट्रांसफ़र करते हैं। माना अगर अपन टेम्परेचर और दाब में कोई चेंज नहीं करें, स्थिर टेम्परेचर है उसको स्थिर ही रखे, दाब जितना है उतना ही रखे, तो इनमें चेंज किए बिना अगर एक मोल पदार्थ को प्रावस्था ए से बी के अंदर ट्रांसफ़र करते हैं तो उसके लिए जो क्या हो जाए, स्थानांतरित करते हैं, तो प्रसार के अतिरिक्त कोई कार्य नहीं होता। तो इसमें डेल जी का वैल्यू कितनी आ जाती है, या फिर अपन यूँ कह दें डेल्टा जी का मान कितना हो जाएगा, जीरो। तो अतः G B minus G A यानी कि प्रावस्था बी अवस्था में, यानी बी प्रावस्था होगी तब उसके लिए गिब्स एनर्जी और ए प्रावस्था है तब उसकी दोनों की अंतर कितना आ जाएगा, जीरो के बराबर होगा। अगर इनका अपन पक्षांतरण करते हैं तो जी ए बराबर क्या हो जाएगा, जी बी, इसको अपन दे देंगे समीकरण एक। तो अतः साम्यावस्था में स्थिर दाब तथा ताप पर पदार्थ की सभी प्रावस्थाओं में मोलर मुक्त ऊर्जा समान होती है या समान होगी। यानी अगर दाब अपन स्थिर रखते हैं और दाब और ताप दोनों स्थिर रखते हैं तो उस अवस्था में सभी प्रावस्थाओं में जो मोलर मुक्त ऊर्जा होती है वह क्या होती है, समान होती है। यदि सिस्टम का टेम्परेचर टी से टी प्लस डी टी तक बढ़ाया जाए तो साम्यावस्था को बनाए रखने के लिए दाब भी क्या होना चाहिए, पी से पी प्लस डी पी में परिवर्तित हो जाता है। यानी कि अगर दोनों प्रावस्थाओं में साम्यावस्था बनाए रखनी है अपने को, तो अगर टेम्परेचर को अपन टी प्लस डी टी तक बढ़ा रहे हैं तो अपने को प्रेशर को भी क्या करना पड़ेगा, पी से पी प्लस डी पी तक बढ़ाना पड़ेगा या उसमें परिवर्तित करना होगा, तभी वो दोनों प्रावस्थाएँ क्या होगी, साम्य में होगी है। तो डी पी तथा डी टी के बीच संबंध ऊष्मागति की सहायता से अपन क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। यानी कि इस डी पी और डी टी के बीच में जो रिलेशन है वह अपन थर्मोडायनेमिक्स की सहायता से निकाला जा सकता है। यदि इस नए ताप पर जो अपन ने लिया टी प्लस डी टी तक, इस नए ताप तथा दाब यानी पी प्लस डी पी पर पदार्थ की प्रावस्था ए से मुक्त ऊर्जा प्रति मोल G A plus D G A तथा प्रावस्था बी से मुक्त ऊर्जा प्रति mole G B plus D G B हो तो, अतः समीकरण में रखेंगे अपन जी ए और जी बी, यानी इनमें भी चेंज हो जाएगा जब अपन टेम्परेचर और प्रेशर में चेंज करते हैं तो इनकी मुक्त ऊर्जा में भी क्या होता है, परिवर्तन होता है। तो G A plus D G A बराबर G B plus D G B, D G A बराबर क्या आ जाएगा, डी जी बी। इसको अपन क्या दे देंगे, समीकरण दो। अब अपने को पता है कि थर्मोडायनेमिक्स से डी जी का यानी कि जो मुक्त ऊर्जा है वह किसके बराबर होती है, डी जी बराबर V D P minus S D T, जिसको अपन ने दे दिया समीकरण तीन।
अब यहाँ से अपन क्या करेंगे कि अगर रिवर्सिबल प्रोसेस है तो रिवर्सिबल प्रोसेस यानी उत्क्रमणीय प्रावस्था है तो प्रावस्था ए के लिए जब इसमें रखेंगे अपन मान तो डी जी ए बराबर V A D P minus S A D T और प्रावस्था बी के लिए क्या आ जाएगा समीकरण? डी जी बी बराबर V B D P minus S B D T. ये प्रावस्था ए और बी के लिए होता है, यानी कि अगर थर्मोडायनेमिक्स से अपन समीकरण लेते हैं कि मुक्त ऊर्जा परिवर्तन किसके बराबर होता है तो इसमें मान रखने के बाद में इन दोनों के मान डी जी ए और डी जी बी का मान अगर अपन समीकरण दो के अंदर रखते हैं तो समीकरण दो में रखने पर अपने पास फाइनल इक्वेशन क्या आ जाती है? D T upon D P बराबर V B minus V A upon S B minus S A, जिसको अपन क्या लिख सकते हैं? Delta V upon delta S लिखा जा सकता है। इसको अपन दे देंगे समीकरण चार। अब समीकरण चार अपने को प्राप्त किससे हुआ कि जब प्रावस्था ए और प्रावस्था बी में जो ऊष्मागतिकी परिवर्तन है उसके मान रखने पर जब अपन रखा तो ये मान अपने को प्राप्त होते हैं। तो यहाँ पर इसको अपोजिट उल्टा करके लिख देंगे तो क्या हो जाएगा? D P upon D T बराबर delta S upon delta V. तो अब अपन गिब्स हेल्महोल्ट्ज समीकरण के अकॉर्डिंग देखें तो गिब्स हेल्महोल्ट्ज समीकरण क्या होती है? डेल्टा जी बराबर delta H minus T del S. अपने को पता है कि साम्य अवस्था में डेल्टा जी का मान क्या होता है? शून्य। तो डेल्टा जी का मान शून्य होने पर डेल एच बराबर क्या आ जाएगा? टी डेल एस। और टी डेल एस बराबर यानी डेल्टा एस का मान अगर अपन ज्ञात करना चाहें तो डेल्टा एस का मान क्या आ जाएगा? Delta T upon sorry del S बराबर डेल्टा एच अपॉन टी, जिसको अपन ने क्या कह दिया? समीकरण छः। इस समीकरण छः से डेल्टा एस का मान किसमें रखेंगे? समीकरण पाँच के अंदर रखेंगे। और समीकरण पाँच में जब इसका मान रखेंगे तो D P upon D T बराबर क्या आ जाएगा? Del H upon T V B minus V A, जिसको अपन क्या कहते हैं? समीकरण सात। और ये जो समीकरण सात है ये कहलाता है अपना क्लासियस क्लेप्रोन इक्वेशन, यानी कि इस फॉर्म, इस समीकरण की ये फॉर्म क्या कहलाती है? क्लेसियस क्लेप्रोन समीकरण का ही रूप कहलाती है। और इस इक्वेशन या this equation can be use for different equilibriums, यानी कि विभिन्न साम्यों के लिए इस समीकरण को अपन काम में ले सकते हैं। तो कौन-कौन से साम्य हो सकते हैं या किन-किन साम्यों के लिए इस समीकरण को प्रयुक्त किया जाता है। तो फर्स्ट अपन लेते हैं कि जो क्लेसियस क्लेप्रोन समीकरण है उसको अपन विभिन्न साम्यों के लिए यूज में ले सकते हैं। तो फर्स्ट साम्य अपन ने लिया सॉलिड लिक्विड इक्विलिब्रियम, यानी कि ठोस द्रव साम्य। ठोस द्रव साम्य में अपन ने देखा कि ठोस और द्रव क्या है, आपस में साम्य स्थापित है। तो इसके लिए जब अपन क्लेसियस क्लेप्रोन समीकरण लागू करते हैं तो D P upon D T बराबर क्या आ जाएगा, del H F upon T V L minus V S.
या फिर अपन इसको लिख सकते हैं D T upon D P V T V L S minus V S upon del H F, जिसको अपन ने दे दिया समीकरण आठ। यहाँ पर जो डेल्टा एच एफ है वो दर्शाता है गलन की मोलर ऊष्मा को या फिर मोलर हीट ऑफ फ्यूजन, गलन की मोलर ऊष्मा को। वी एस दर्शाता है मोलर वॉल्यूम ऑफ सॉलिड और वी एल दर्शाता है मोलर वॉल्यूम ऑफ लिक्विड, यानी कि लिक्विड की मोलर आयतन और सॉलिड का मोलर आयतन। टी दर्शाता है मेल्टिंग पॉइंट ऑफ मैटर, यानी पदार्थ के मेल्टिंग पॉइंट को दर्शाता है। अब यदि समीकरण, यह समीकरण पदार्थ के गलनांक में दाब में परिवर्तन के साथ परिवर्तन के अध्ययन के लिए उपयोगी है, यानी दाब में परिवर्तन के साथ क्या परिवर्तन होता है उसका अध्ययन अपन कर सकते हैं। तो इसके लिए कुछ कंडीशंस है, जैसे कुछ पदार्थ है जैसे बर्फ़ है, तो बर्फ़ क्या होती है, जब उससे वह पिघलती है तो वह क्या हो जाती है, कॉन्ट्रैक्ट या संपीड़ित हो जाती है या संकुचित हो जाती है। संकुचित होने से उसका क्या होता है कि जो वॉल्यूम होगी, यानी लिक्विड अवस्था में जो वॉल्यूम होती है वह सॉलिड अवस्था में जो वॉल्यूम है उससे कम होता है, और कम होने पर जो V L minus V S का अंतर होता है उसका मान कैसा आता है, नेगेटिव। और ये मान नेगेटिव आने पर D T upon D P का जो मान होगा वह भी क्या होगा, नेगेटिव होता है। तो इससे ये सिद्ध होता है कि अगर बर्फ़ पिघलने से वह संपीड़ित होती है तो उसके आयतन में जो कमी आती है तो दाब बढ़ाने पर उसका गलनांक क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो बर्फ़ के लिए तो इसमें क्या होता है कि दाब बढ़ाने पर उसके गलनांक में क्या आती है, कमी आती है। लेकिन जैसे कुछ पदार्थ होते हैं, जैसे सल्फ़र लिया अपन ने, तो सल्फ़र में क्या होता है कि जब सल्फ़र को पिघलाते हैं तो उसके आयतन में वृद्धि होती है, यानी कि लिक्विड अवस्था में उसका जो आयतन होता है वह सॉलिड अवस्था के आयतन से अधिक होता है, यानी V L greater than V S. अतः V L minus V S का क्या हो जाएगा, पॉजिटिव होगा इनका अंतर, और ये पॉजिटिव होने पर इसमें D T upon D P का मान जो आता है वह भी क्या होता है, पॉजिटिव आता है। और इसका मान धनात्मक होने पर दाब बढ़ाने पर, इस स्थिति में दाब बढ़ाने पर क्या होता है, गलनांक बढ़ता है। तो कहने का मतलब है अगर किसी को अपन मेल्ट करते हैं तो उसके आयतन में कमी आती है तो उसको दाब बढ़ाने पर उसके गलनांक में कमी होती है, और अगर किसी को मेल्ट करने पर उसके आयतन में वृद्धि होती है तो उसमें दाब बढ़ाने पर उसका गलनांक क्या होता है, बढ़ता है। नेक्स्ट है साम्य के लिए कंडीशन जो क्लेसियस क्लेप्रोन इक्वेशन लागू करते हैं अपन, लिक्विड वेपर इक्विलिब्रियम या द्रव वाष्प साम्य।
इसमें क्या होता है, द्रव अवस्था और वाष्प अवस्था दोनों क्या होती है, आपस में साम्य में स्थित होती है। तो इस स्थिति पर जब अपन क्लेसियस क्लेप्रोन समीकरण लागू करते हैं तो D T upon D P बराबर T V V minus V L upon del delta H V, जिसको अपन कहते हैं समीकरण नौ। यहाँ पर डेल्टा एच वी जो दर्शाता है वह वाष्पन की मोलर ऊष्मा को दर्शाता है और वी वी और वी एल दर्शाता है molar volume of vaporization and liquid, तो यानी वाष्प और द्रव के मोलर आयतन को दर्शाते हैं। यह इक्वेशन ताप के साथ द्रव के वाष्प दाब में परिवर्तन की दर को व्यक्त करता है। यानी कि जो समीकरण अपना नौ है वह समीकरण क्या दर्शाता है कि टेम्परेचर के साथ साथ उसके वाष्प द्रव के वाष्प दाब में क्या परिवर्तन होता है, तो उसके बारे में जानकारी अपने को किससे प्राप्त होती है, समीकरण नौ से प्राप्त होती है। नेक्स्ट है सॉलिड वेपर इक्विलिब्रियम, यानी कि ठोस और वाष्प दोनों साम्य अवस्था में है। तो ठोस वाष्प साम्य के लिए अपन देखते हैं तो क्लेसियस क्लेप्रोन समीकरण क्या हो जाएगी, D P upon D T बराबर del H S upon T V V minus V S. इसको दे देंगे समीकरण टेन या समीकरण दस के द्वारा दर्शाते हैं। अब इसमें अपन ने देखा कि यहाँ पर जो डेल्टा एच एस है वह किसको दर्शाता है, एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन, यानी कि ऊर्ध्वपातन की एंथैल्पी को। डेल एच क्या होता है, एक स्टेट फंक्शन है, क्योंकि डेल एच क्या है, स्टेट फंक्शन, और ऊर्ध्वपातन की एंथैल्पी है, तो ऊर्ध्वपातन क्या होता है कि ठोस का डायरेक्ट वाष्प में, तो अपन यूँ कह सकते हैं जो डेल्टा एच एस है उसकी एंथैल्पी है वह delta H F plus delta H V के योग के बराबर होती है। तो डेल्टा एच एस होती है जो, यानी ऊर्ध्वपातन की जो एंथैल्पी है वह गलन की एंथैल्पी और वाष्पन की एंथैल्पी के योग के बराबर होती है। इनके मानों के योग के बराबर क्या हो जाएगी अपनी एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन। और लास्ट साम्य का प्रकार है equilibrium between two allotropic forms, यानी दो ठोस अपररूपों के मध्य साम्य। तो दो ठोस अपररूप अल्फा या बीटा, तो सॉलिड ठोस अल्फा और ठोस बीटा के बीच में अगर साम्य है, यदि अल्फा फॉर्म सॉलिड के संक्रमण ताप के नीचे का स्थायी रूप है, यानी अल्फा रूप क्या होती है, ठोस के संक्रमण ताप से नीचे के ज़्यादा स्थायी होती है, जबकि बीटा फॉर्म जो है वह संक्रमण ताप के ऊपर स्थायी है। तो इनके लिए जब क्लेसियस क्लेप्रोन समीकरण को निम्न प्रकार से लिखा जा सकता है, यानी D T upon D P बराबर T T V B minus sorry V beta minus V alpha upon delta H टी। तो यहाँ पर डेल्टा एच टी जो है वह एंथैल्पी ऑफ ट्रांजिशन को दर्शाता है, यानी कि संक्रमण की एंथैल्पी को दर्शाता है, और टी टी जो दर्शाता है वह ट्रांजिशन टेम्परेचर को दर्शाता है। तो यहाँ से अपन क्या कर सकते हैं कि D P upon D T संक्रमण ताप टी को बाह्य दाब पी के साथ परिवर्तन की दर को दर्शाता है, यानी संक्रमण ताप को बाह्य दाब के साथ परिवर्तन करने पर इसके मान में क्या परिवर्तन आता है उसको अपन इसके द्वारा दर्शा सकते हैं।